नमस्कार दोस्तो स्वागर आप सभी का तिकिराच यूटूब चैनल पर तो दोस्तो आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने रेट मी नॉट 9S पर चार्जिंग प्रॉब्लेम सॉल्फ कैसे कर सकते हैं मन दीजैं दोस्तो आपके फान पर चार्जिंग प्रॉब्लेम हो रहा है तो किस वज़से और किया इश्यु Chanel हो सकते हैं ठीके बाक्ना सब आज इस वीडियो को देख लिजेगा और किया क्या सॉलुशन करना होगा तो दोस्तों शूरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं क्या है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकोन को क्लिक करें यहीं आप उनलाइन पेसा का माना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंग मिल जाएगा और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें ट्वीटर पर फॉलो करके मेसेज कर सकत बैंशे करके हैं कर से कभने छोंसी होते हैं या फिन फिस्क्राइव का बिगार्ड खाब हो सकते हैं काइफ कश कर लिए तो आप उस बक जाकर घार्ड यहां की फून को आपने फोनको फैट्ना फोन पे इतना ज़ٍदा 얼마 नहीं ही लगते हैं लेकिन यदि आपका घर का जो वॉल्ट है वह अभी के लिए काफी लाइट इश्यू हो रहा है और उसमें चार्जिंग आइमीन उसमें जो है वॉल्टेज का काफी जारा इश्यू है तो अब उस वक्त जाके ठीक है अपना फोन को चार्ज कर देते तो उस वक्त दोस्तों बै करने का तरीका किया है मैं आपको बता रहता हूं आप दोस्तों डिवाइस को रिस्टार्ट करने के सारे साथ किसी दूसरे चार्जर से ट्राय करके देखे हो सकते आपके चार्जर में प्रॉब्लम हो सकते ठीक है तो चार्जर में प्रॉब्लम हो सकते ठीक है तो चार्जर म के वले वह काम कर या नहीं कर रहे हैं उसको चुछ डिवाइस टिके डूसरे डिवाइस पर आपको उसको जो है चार्ज करके देखना है और चकर कर HetIC कैबल या नहीं कर रहें अगर दूसरे मोबाइल पर काम करते आपकी डिवाइस पर काम नहीं करते तो दोस्तों मैं आपको कुछ सॉलुशन्स बता रहता हूं यहाँ पर आपको करना क्या क्या होगा ठीक है मान लेजिए उस दूसरे मोबाइल पर भी आपका जो चार्जिंग का केबल है वह का कर रहा है और दूसरे केबल पर भी आप ट्राय कर चुकिए अपने डिवाइस को चार्ज करने का निकिन नहीं हो रहा है तो फिर दोस्तों क्या करें तो दोस्तों यहाँ पर आप दिवाइस पे ठीक है चेक कीजिए कोई ऐसा बैट एप्लिकेशन अपने इंस्टों नहीं कि अगर बैट एप्लिकेशन इंस्टों करते तो आपका पूरा जो डिवाइस है वह खराब कर सकते हैं तो उन बैट एप्लिकेशन को आपने डिवाइस से पूरा डिलेट कर दें डिलेट करने के साधर डिवाइस का खेश को भी एक बार डिलेट करें उसके लिए आपको जाना यानि कि recording कर दो जागा और बीच में वीडियो जो है पोस्ट हो जाएगा ठीक है तो उसके वाज़े से दोस्तों यहाँ पर अभी clear case हम नहीं कर सकते तो आपको दोस्तों करना है ठीक है खेश को clear करना है उसके बात आपको करना क्या है आप खेश क्लियर करने के सारे साथ दोस् सब्सक्राइब हो रहा है नहीं हो रहा है सारे साथ दोस्तों आप यहाँ पर software को भी update करके देखिए तो दोस्तों यहाँ पर आपका जो device software है ठीक है अपडेट पर क्लिक करें और अपना software को भी update करें अगर software में कोई भी issue है software crash का प्रॉब्लम है तो अपडेट करती ही आपका जो प्रॉब्लम है वह सौल्फ हो जाएगा ठीक है तो आप यह भी कर सकते हैं और दोस्तों यह सब करने के बाद भी ठीक है आपका सौल्फ नहीं हो रहा है चार्जिंग का issue यहाँ पर दो confirmation दो बता नहीं सकता हो लेकिन दोस्तों यहाँ पर प्रॉफ हुआ ठीक है काफी सारे लोगों का जो चार्जिंग का issue रहते हैं वह लोग क्या करते हैं factory reset कर देते तो उसके बाद अपने प्रॉब्लम सौल्फ हो जाते सो फिर को भी update रखते हैं ताकि कोई issue ना हो ठीक है तो इतना solution करने के बाद यह fix हो जाते हैं मान लिजए यहाँ पर आपके जो charging पीन है उसमें ही खराबी है फोन के जो charging पीन है मैं उसके बारे में बात कर रहा हूं यहीं उसमें ही खराबी है तो दोस्तों वह आपको technician के पास जाके fix करवाना होगा ठीक है तब ही problem solve होगा तो बस